आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल स्वाती नामक नक्षत्र होगा तथा तुला राशि में चंद्रमा बिराजित रहेंगे दिशासुल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में रहेंगे इसलिए पूर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पूर दिशा की यात्रा करना बह आपको संपन्न नहीं करना चाहिए। तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजित रहेंगे। या इस्थाई संपत्ती संबंदी फाइदा इनको प्राप्त हो सकता है। कारिक्षित्र में एक नई उपलब्धी इनको मिलने वाली है। इसके अलावा जो काम इन्होंने पिछले दुनों किये थे उसके भी लाभप्रत प्रेणाम इनको देखने को मिलेंगे। तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतितक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी ही। फाइदा उठा सकते हैं। दो पहर के पश्चात ग्रहस्तितियां कुछ विपरित होगी तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे। इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतिविद्यों पर आपको ध्यान देना चाहिए। महनत और लगन से कारी किया गया तो आपको निश्चय ही लाप्रसिद्ध होगा। और उपाय के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। इस समय कुछ धार्मिक, सामाजिक तथा, अन्य, कारियों के प्रती आपका विशेश योगदान रहेगा। आपको एक नई पहचान प्राप्त होगी। किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी विशेश उपस्तिती रहेगी। इस समय परिस्टियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। समय का सदुपयोग आपको करना चाहिए। ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होगी। लेन देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे। घर के बुजुर्गों के स्वास्त का विशेज ध्यान रखे या समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है। करक्षत्र में आई के साधनों में ब्रद्धी होगी। इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं मितुन राशी की। आपका अधिक्तम समय अपने व्यक्तितों को और अधिक बहतर बनाने में व्यतित होगा। विध्यारतियों को विध्या या सिक्षा के अनुरूप कोई न कोई नोकरी मिलने से उनकी चिंताएं दूर हो जाएगी। धार मकार्म तथा अध्यात में गती विधियों में आपकी रूची बढ़ेगी। इस समय धन के लेंदन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है। जिसकी वज़ा से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा। आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है। अपने स्वभाव को सहज वा नरम बना करके आपको रखना चाहिए। आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण इनर्ण गलत होने की वज़ा से नुकसान हो सकता है। बेहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे, नुक्रिपिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वज़े से और टाइम भी करना पड़ेगा। उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक साथ होगा, भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा। अब हम बात करत अधियों के बीच हास परियास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा। परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे। व्यस्तता के बावजूत सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे। परंतु अपने विरोधियों की गटी विदियों क को नजर अंदाज न करे। आप किसी शड्यंत्र या गलत फेमी के शिकार भी हो सकते हैं। किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है, मन आपका व्यतित हो सकता है। उपाई के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुपलदाई साबि होगा। आपका भागिशाली अंक दो होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा। अब हम बात करते हैं सिंग राजी की। आपका प्रभावस्वाली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतित करना आपके आत्मबल्व कारिक्षमता में और अध अधिक व्रद्दी करेगा। आपकी वाणी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी। समाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा। कभी-कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है। जिसकी वजह से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है। परंतु मनन करे कि आपको मैसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है। लाभ के सुरोत कुछ कम रहेंगे। मशीनरी खनपान से संबंदित व्यवसाय में बहतर आपको फाइदा होने का योग बन रहा है। उपाई के रूप में घर के मंदिर में पीला फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका सफेद होगा। अब हम बात करते हैं कन्याराशी की। आपके उत्तम व्यक्तितों तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक कारियों के साथ साथ पारिवारिक सदस्यों के साथ अपना दाईत्व आपको निभाना होगा, निवे शंबंदी मामलों में ज़्यादा पैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुकसान के आसार बने होए हैं। उपाई के रूप में गाय को हरी घास या हरी सबजी खिलाना आप आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशी की, दिन की शुरुबात बहुत ही सुखद रहेगी, आपके सभी सोचे समझे काम शांति पूर्ण तरीके से पढ़ सकते हैं, आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है, इसलिए इस समय बहुती समझदारी से काम लेने की आउशकता है, घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर आपको अमल करना चाहिए, आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं, धनलाब होगा, रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा, और उपाय के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका बादामी होगा, अब हम बात करते हैं व्रश पैसानी से संभव हो जाएंगे, भाउटा में आकर कोई भी गलत निरनाय न करे, किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मदभेद हो सकते हैं, इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है, कोई भी बहारी व्यक्ति आपकी भाउनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है, इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशक्ता होगी, और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा, आपका भागिशाली अंक दो होगा, भागिशाली र किसी भी प्रकार का काम निकालने में आप सक्षम रहेंगे, किसी नजदी की व्यक्ती के घर जाने का अमंतरन आपको प्राप्त होगा, पैसा आने के साथ साथ कुछ खर्चे भी तैयार होगे, कभी कभी मन में निराशावा नाकरात्मक विचार उत्पन हो सकते हैं, ऐसे वि करते हैं मकर राशी की, आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे, गुप्त उसको रखना चाहिए, योजना को क्रियानवित करने से पहले एक बार पुना उस पर सोच विचार अवश्य कर ले, तथा आपको कहीं से कोई सुखत समाचार प् आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका नीला होगा, अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की, आज हास पर यहास तथा मनोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय वर्तीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर्जावान महसूस करेंगे, घर की महत्पूर्ण वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है, और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका हारा होगा, अब हम बात करते है मीन राशी की, आज आपको अपनी छुपी हुई प्रतिभा वक्षमता को निखारने का अउसर प्राप्त होगा, समाज में आपकी किसी विशेस उपलब्धी को लेकर के चर्चाएं रहेगी, जैसे मन में उमंग वरी रहेगी, किसी महत्पूर्ण यात्रा का योग बन रहा ह और उनको करने वाले उपाय तथा भाग गिशाली, अंक और भाग गिशाली, रंग हमने आपको बताए हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंड करिएगा, और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब